हेलो दोस्तों, devotion institute में आप सभी का स्वागत है। वेरी very important questions की series में आज बात होगी कैलेंडर के सबसे अच्छे 10 प्रश्न। आपको पता है पूरी reasoning, पूरी मैथ्स के सारे चैप्टर्स के सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की ये series चल रही है। ध्यान दीजिएगा, पहला प्रश्न, वर्ष 2013 का कैलेंडर कौन से वर्ष के समान था? 2019। मैंने आपको तीन बातें बताई है, इसमें तीन तरह के प्रश्न बनते हैं इस समान वाले प्रश्नों में। वैसे तो जितनी भी वैरायटीज हैं वो सारी यहां कवर होंगी। मैंने कहा कोई भी ऑर्डिनरी ईयर, कोई भी ऑर्डिनरी ईयर 11 सालों में रिपीट होता है। कितने सालों में रिपीट होता है? 11 सालों में। लेकिन एक इसका एक्सेप्शन है, अपवाद है, वो क्या है? ये ऑर्डिनरी ईयर अगर किसके बाद में बताइए, लीप ईयर के बाद में आया तो फिर ये 11 साल में रिपीट नहीं होगा, ये 6 साल में रिपीट हो जाएगा। और दूसरी बात, अगर खुद लीप ईयर है तो वो 28 साल में रिपीट होता है। इस पूरी चीजों को मैं प्रमाणिक रूप से समझा रखा है, पूरे दो दो लंबे लंबे सेशंस लिए हुए हैं। आप devotion के जो यूट्यूब चैनल है उस पर जाइए, प्लेलिस्ट मिलेगी reasoning की और कैलेंडर के चैप्टर को बारीकी से देखिए। यहां हम कॉन्सेप्ट को दोबारा डिस्कस नहीं कर सकते। तो यहां पर 2013 एक ऑर्डिनरी ईयर है, लेकिन ये लीप ईयर के बाद में है, इसलिए 6 साल बाद रिपीट होगा, 2019 में ये रिपीट होगा। दूसरा सवाल जरा देखिए, 2004 के जैसा कैसा था? तो 2004 खुद एक लीप ईयर है, इसमें 28 जोड़ दीजिए तो 2032 हो जाएगा। जैसा मैंने आपको यहां पर बताया, जरा देखिए, अगर लीप ईयर है तो 28 साल में रिपीट होता है, ऑर्डिनरी ईयर है तो 11 साल में रिपीट होता है, लेकिन अगर ऑर्डिनरी ईयर किसी लीप ईयर के बाद में आ रहा है तो 6 साल में रिपीट होता है। रटिएगा मत, समझने की कोशिश कीजिए, उसके लिए आपको सेशंस देखने पड़ेंगे। एक सवाल इसमें यह और लीजिए, मैंने 2007 का एक ऑर्डिनरी ईयर है, लेकिन ये लीप ईयर के बाद नहीं है, लीप ईयर के बाद नहीं है, इसका मतलब ये 11 साल में रिपीट होगा, तो 11 जोड़ दीजिएगा, 2018 हमारा आंसर आएगा। चौथा प्रश्न जरा देखिए, 10 जुलाई उन्नीस सौ बानवे को कौन सा दिन था? What was the day on tenth July 1992? ये मैंने आपको सिखा रखा है पूरा 15-20 मिनट लगा करके कि आज हम जो कैलेंडर यूज करते हैं वो बनता कैसे है। हम इसको वर्बली आंसर निकाल सकते हैं कुछ एक सेकंड्स के अंदर। एक बार समझिएगा, तीन स्टेप में करते हैं इसको कैसा। पहला, कंप्लीटेड सेंचुरीज कितनी है, फिर कितने कंप्लीटेड ईयर्स हैं, और तीसरा फिर ऑनगोइंग ईयर कौन सा चल रहा है। तो आपको पता है हर 400 साल में 400 इयर्स में हमारा जो ये कैलेंडर है वो रिपीट होता है। तो हम अगर यहाँ बात करें तो 1600 तक तो ज़ीरो काम करेगा, फिर 100 साल में रिज़ल्ट पाँच आता है, ये सारा मैंने सिखा रखा है। 200 साल में तीन रिज़ल्ट आता है और 300 साल का रिज़ल्ट कितना आता है? होने को 15 होता है, बट हम 14 इग्नोर करते हैं क्योंकि हमारे कैलेंडर में कोई भी रिज़ल्ट छह से ऊपर नहीं आता, क्योंकि सात का मतलब है कि हर सात दिन बाद डे रिपीट हो जाएगा। तो 1900 तक का रिज़ल्ट एक निकलने वाला है। 1900 तक का रिज़ल्ट क्या निकलने वाला है? एक निकलने वाला है। उन्नीस सौ बानवे ऑनगोइंग ईयर है, तो इक्यानवे साल कंप्लीटेड है, 91 ईयर्स। तो 91 ईयर्स में पहले हम एक एक लेते हैं, लीप ईयर को छोड़ते हैं तो 91 ऑड days निकलते हैं, और 91 सात का मल्टीपल है तो ये ज़ीरो बन जाता है। और 91 के अंदर फिर लीप ईयर कितने एक्स्ट्रा हैं? चार, आठ, बारह, सोलह, बीस, हर बीस साल में पाँच होते हैं, अस्सी साल में बीस हो गए, और 80 के बाद में 84, 88 यानी कि 22 एक्स्ट्रा आते हैं, और 22 का मतलब है 21 में हटा दूँगा, कितना बचेगा? एक बचेगा। एक मेरे पास यहाँ बच रहा है, एक मेरे पास पहले बच रहा था, तो दो मेरे पास बच रहा है। और मैं यहाँ बात करूँ, मेरा ऑनगोइंग ईयर है 1992, जो भी लीप ईयर है, जनवरी में 31 days होते हैं, बट हम 31 नहीं बोलते। और मैंने छह महीने का रिज़ल्ट भी बता रखा है, आपको सिखा रखा है कि लीप ईयर हो तो ज़ीरो आता है, तो शुरू के छह महीने जून तक का रिज़ल्ट ज़ीरो आएगा, दो का दो मेंटेन रहेगा, और जुलाई में फिर 10 में से सात घटाएँगे, तीन दिन बचेगा, टोटल पाँच दिन बचेगा। और आंसर क्या आएगा बताइए? फ्राइडे। क्या होगा? फ्राइडे। अब यहाँ डिटेल में समझाना कैसे पॉसिबल है, बहुत ही जल्दी से देखिएगा। 1900 तक जो रिज़ल्ट निकलता है वो कितना निकलता है? एक। क्यों रिज़ल्ट निकलता है? जब हमारा ये सेंचुरी, हमारा कैलेंडर शुरू हुआ तो एक जनवरी एक को मंडे हुआ करता था, ये सब सिखा रखा मैंने। अब 1600 में ज़ीरो है और हर 100 साल का रिज़ल्ट पाँच निकलता है। मेरी बातें समझ में तब आप आएँगे जब वो सेशन देखेंगे कुछ कॉन्सेप्ट को लेकर के। अब मैं बात करूँ कि 91 जो कंप्लीटेड ईयर्स है उसमें क्या होगा? 91 तो हमारे ऑड days निकलेंगे, निकले हर साल का एक एक, साथ में इसमें 22 लीप ईयर्स भी हैं, हर 20 इयर्स में पाँच होते हैं तो 80 तक तो 20 हो गए, फिर 84, 88 भी है। 92 क्यों नहीं लिया? क्योंकि 92 ऑनगोइंग ईयर है, तो 22 एक्स्ट्रा मेरे पास में, तो यहाँ सात का मल्टीपल है इसलिए ये ज़ीरो बन गया। और यहाँ पर कितना निकल कर आया? एक निकल कर आया। कुछ लिखने की जरूरत नहीं पड़ती, हम कर सकते हैं। और यहाँ पर फाइनली 10 जुलाई दो हजार टू, वन नाइन नाइन टू है, उन्नीस सौ क्या है बताइए? बानवे है। तो मैंने आपको छह महीने का रिजल्ट बता रखा है कि अगर ऑर्डिनरी ईयर है तो हमारा तेरह रिजल्ट निकलता है, यानी कि छह निकल जाता है थर्टीन का, और लीप ईयर है तो फोर्टीन निकलता है। फोर्टीन कैसे निकलता है? जनवरी में तीन और days बचते हैं, फरवरी में एक बचता है, क्योंकि जो आपका लीप ईयर है उसमें ट्वेंटी नाइन days का फेब होता है। मार्च में तीन बचेगा, अप्रैल में दो बचेगा, मई में तीन बचेगा और आपका जून में दो बचेगा। सबको जोड़ेंगे तो फोर्टीन आएगा और सात का मल्टीपल हम इग्नोर कर सकते हैं, तो ये ज़ीरो बनता है। और ज़ीरो बनता है तो क्यूमुलेटिव रिजल्ट एक यहाँ पर, एक यहाँ पर और ज़ीरो यहाँ पर, तो कितना बचता है? दो।
अब केवल जुलाई, मैं जून तक का निकाला ये, जून, जुलाई के अभी दस दिन और बच रहे हैं। दस में से सात घटा दीजिए तो कितना बचता है? तीन। तो एक्चुअल में कितना रिज़ल्ट बनता है? पाँच। तो फाइनल रिज़ल्ट हमारा आता है फाइव। और फाइव को हम क्या बोलते हैं? वन को मंडे बोलते हैं, टू को ट्यूसडे, थ्री को वेनसडे, फिर थर्सडे और फाइव को क्या बोलते हैं? फ्राइडे। तो यहाँ पर आपको यह प्रश्न बहुत ज़्यादा बार एग्ज़ाम में आता है और मैं फिर रिपीट करके बोलना चाहूँगा, आप कैलेंडर के सेशंस देख लीजिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा एक कॉन्सेप्ट सीखने में कि वर्बली कैसे कर सकते हैं। प्रश्न संख्या पाँच पर आते हैं, देखिएगा। ट्वेंटी अक्टूबर 2016 को गुरुवार थर्सडे था, तो ट्वेंटी थर्ड फेब 2020 को कौन सा दिन होना चाहिए? कुछ नहीं लिखना होता हमारे को, किसी भी डे, मंथ और ईयर से आगे जाना या पीछे जाना, दोनों केस में वर्बली काम हो सकता है। तो मैंने कैसे सिखा रखा है इस चीज़ को? सबसे पहले आप देखिए कि डेट सेम लेनी है आपको, तो 20 का 20 लीजिए, मंथ भी सेम लेना, अक्टूबर का अक्टूबर ही लीजिए, और 2016 के बाद उतना तक देखिए जो कंप्लीटेड है। 2020 में अक्टूबर में क्यों जाऊँगा मैं? सवाल तो मेरे से फरवरी का पूछा है, तो मैं 2019 तक ले सकता हूँ। तो 16 के बाद 17, 18 और 19। आप नोटिस करते हैं कि आपका जो बर्थ डे आता है वो हर साल एक बढ़ जाता है। क्या होता है? एक बढ़ जाता है। क्यों बढ़ जाता है? क्योंकि हर साल आगे जाने में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, जिसमें से तीन सौ चौसठ का मतलब तो ज़ीरो हो जाता है, और हर ऑर्डिनरी ईयर में एक ऑड डे बचता है। तो अगर आपका बर्थ 2017 में कभी कोई भी तारीख महीने को, बट 2017 में अगर मंडे को आया तो 2018 में क्या आएगा बताइए? ट्यूसडे को आएगा। फिर 2019 में वेनेसडे को आएगा, लेकिन 2020 में सावधानी रखनी पड़ेगी, अगर वो 29 फरवरी के बाद आया तो फिर एक दिन नहीं बल्कि दो दिन जुड़ेगा, क्योंकि लीप ईयर में ऑड days एक नहीं बल्कि दो जुड़ते हैं। अब यहाँ पर 20 अक्टूबर 2016 से 20 अक्टूबर 2019 तक जा सकते हैं हम। 2016 लीप ईयर है, लेकिन लीप ईयर का इफ़ेक्ट ऑलरेडी खत्म हो चुका है। लीप ईयर होने से मतलब नहीं होता, लीप ईयर में 29 फरवरी काउंट हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो इन तीन सालों के ऑड days तो हो गए तीन। हम कहाँ तक पहुँच गए? मैं लिख भी दूँगा एक बार, वर्बली कीजिए तो सही। ट्वेंटी अक्टूबर 2019 तक पहुँच गए। अब मुझे यहाँ तक पहुँचना है ट्वेंटी फेब 2020, तो अक्टूबर के बाद में 11 दिन बचे रहे और 11 days का मतलब है मैं 7 इग्नोर कर सकता हूँ, क्योंकि 7 का तो कोई मतलब ही नहीं होता। सात, आप किसी भी तारीख में सात जोड़ दीजिए, सात घटा दीजिए, सात का मल्टीपल जोड़ दीजिए, घटा दीजिए, उसी डे तक पहुँच जाएँगे। तो इस 11 में से 7 घटाइए, 4 बचेगा, और पुराना हमारे पास ईयर्स का 3 बच रहा था।
Four plus three seven seven मतलब वापस ज़ीरो हो गया। अक्टूबर में कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। नवंबर में रिज़ल्ट दो बचेगा, दिसंबर में तीन यानी कि टोटल पाँच हो गया, जनवरी में तीन बचेगा यानी टोटल आठ हो गया, आठ में से सात इग्नोर करूँ तो एक बचेगा, और फेब्रुअरी में मेरे पास ट्वेंटी थर्ड है तो मैं दो रिज़ल्ट छोड़, दो निकालूँगा, क्योंकि ट्वेंटी वन छोड़ूँगा तो तीन रिज़ल्ट टोटल बचता है, और तीन का मतलब अगर मैं थर्सडे में जोड़ूँगा तो फ्राइडे, सैटरडे, संडे, यानी मेरा आंसर क्या दीजिएगा बताइए, डी रविवार होना चाहिए। क्या कहा मैंने जरा देखिए, ट्वेंटी अक्टूबर 2016 आपको दिया है और ट्वेंटी थर्ड फरवरी 2020 आपसे पूछा गया। तो सबसे पहले मैंने क्या कोशिश की कि ये मैं बाद में निकालूँगा, पहले मैंने क्या निकाला, 20 का 20 सेम, अक्टूबर का अक्टूबर सेम और 2019। तो आप सोचिए, और हम डे कभी बीच में नहीं निकालते, हम हमेशा सारी कैलकुलेशन मैथमेटिक्स में करते हैं कि कितना प्लस और कितना माइनस, और बाद में हम इसमें जोड़ देते हैं। तो 2016 लीप ईयर है लेकिन उसका इफ़ेक्ट खत्म हो चुका। 17, 18, 19 यहाँ तक पहुँचने में तीन ऑड days जुड़ रहे हैं। कितने ऑड days जुड़ रहे हैं? तीन। अब अक्टूबर में कितने दिन बचे रहे हमारे पास? अक्टूबर बचे रहे 11 days. 11 में से 7 छोड़ सकता हूँ तो 3 बचेगा, भाई 7 तो मैं छोड़ सकता हूँ तो 11 4 बचेगा, सॉरी 11 days बच रहा है तो 4, क्योंकि 11 में 7 मैंने छोड़ दिया तो 4 तो मेरे पास अक्टूबर में बच गया और 3 मेरे पास 3 इयर्स में बच रहा था, तो अक्टूबर पूरा निकाल दूँ तो रिजल्ट जीरो बचता है। कोई मुझसे पूछ ले कि थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2019 को क्या होगा, तो मैं कहूँगा थर्सडे का थर्सडे ही होगा क्योंकि रिजल्ट जीरो है। लेकिन नवंबर तक आते आते रिजल्ट मेरा दो बन जाता है क्योंकि 30 दिन होते हैं, इसमें 28 छोड़ सकता हूँ। दिसंबर तक आते आते रिजल्ट मेरा 5 बन जाता है और जनवरी में आता हूँ तो रिजल्ट मेरा 8 बनता है क्योंकि जनवरी में 31, हर महीने में 28 दिन तो होते ही होते हैं और 28 को हम छोड़ सकते हैं और 8 को हम क्या बोलते हैं, एक। और फरवरी मुझे सिर्फ कितनी चाहिए, ट्वेंटी थर्ड फेब, जिसमें से भी मैं 21 छोड़ सकता हूँ तो दो बचता है और दो ऊपर एक बच रहा है तो फाइनल रिजल्ट कितना बच रहा है, तीन। और तीन मुझे किसमें जोड़ना है बताइए, हमें जोड़ना है थर्सडे में, तो आप तीन ऐड करेंगे तो फ्राइडे, सैटरडे और संडे, आंसर क्या आएगा बताइए, रविवार। मैंने इसके एक एक चीज में बहुत ही बारीकी से स्टेप बाय स्टेप सीक्वेंस में चीजों को सिखा रखा है। प्रश्न संख्या छह पर आ जाइएगा। ईसा पूर्व 22 में एक घटना घटी थी। वर्तमान वर्ष 2022 पर विचार करने से यह घटना कब घटी थी, ये घटना कब घटी थी तो आपको मालूम है ये माइनस में है, तो आप जीरो तक जाएँगे तो 2022 साल पीछे जाएँगे और 22 और जाएँगे तो 2044, 2044 भाई जीरो पर जाएँगे, उसके जितना माइनस है तो ईसा पूर्व बोलते हैं, तो आपको 22 तो जीरो से पीछे जाना है और 2022 साल ये है, तो घटना एक्चुअल में कब घटी थी, 2022 प्लस 22, 2044 साल पहले। प्रश्न संख्या सात, लीप ईयर में तीन सौ छियासठ दिन होते हैं, ये तो सबको पता है। यदि इस वर्ष 1 जनवरी को फ्राइडे था तो कुल कितने सैटरडे थे? तो मैं बात करूँगा 53 सैटरडेज थे। आप जरा एक बार देखिए मेरे साथ, कोई भी एक एग्जांपल ले लीजिए। अगर मैं बात करूँ कि कोई भी लीप ईयर है, कोई लीप ईयर है तो आप सोचिए कितना लीप ईयर के अंदर थ्री सिक्सटी सिक्स days है। तो आप देखिए यहाँ पर 52 पूरे पूरे वीक्स होंगे और उसके बाद, क्योंकि तीन दिन में 52 वीक्स होते हैं और टू days और बच जाते हैं, और यही टू days क्या कहलाते हैं आपके, क्या कहलाते हैं? ये कहलाते हैं आपके ऑड days. तो आप सोचो आपके 52 वीक्स में आपकी जो फर्स्ट जनवरी है, आपकी जो फर्स्ट जनवरी है उसको कौन सा दिन है बताइए? फ्राइडे। आप खुद सोचिए फ्राइडे। तो जो सेवंथ पूरा एक वीक होगा यानी सेवंथ जनवरी, उसको क्या होगा बताइए? थर्सडे होगा। होगा या नहीं होगा बताइए? हर सात दिन में ये पूरा पूरा रोटेशन घूम जाएगा। तो ये पूरे रोटेशन कितनी बार घूम जाएँगे? 52 टाइम्स, क्योंकि पूरे तीन सौ छियासठ दिन है। पहला दिन फ्राइडे का है तो सातवां दिन किसका होगा भाई? थर्सडे होगा, क्योंकि फ्राइडे तो वापस आ जाएगा। हर दिन एक एक बार आना चाहिए ना। तो 52 वीक्स तो हर दिन 52 बार हो गया। उसके बाद ये तीन सौ चौसठ दिन गुजर चुके हैं। अब तीन सौ पैंसठवां दिन क्या होगा? तीन सौ पैंसठवां दिन फिर फ्राइडे होगा और तीन सौ छियासठवां दिन क्या होगा बताइए? सैटरडे होगा। चूँकि लीप ईयर है, चूँकि लीप ईयर है तो आपको पूछा गया कि ये कुल कितने शनिवार होंगे, तो मैं बात करूँगा 52 तो सारे होंगे, लेकिन ये एक और होगा तो 53 होंगे। अब ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, जिस भी डे से ये साल शुरू हो रहा है, जिस भी डे से ये साल शुरू, ध्यान से सुनिएगा, जिस भी डे से ये साल शुरू हो रहा है वो दिन और उसका अगला दिन हमेशा एक एक एक्स्ट्रा आएगा। और अगर ये लीप ईयर ना होकर ऑर्डिनरी ईयर होता तो, तो फिर उस केस में सैटरडे 52 ही आते, क्योंकि ये पूरा रोटेशन करने के बाद 52 वीक्स के बाद में एक ही दिन बचता और एक ही दिन बचता तो जिस डे से साल शुरू हुआ सिर्फ वही दोबारा आ पाता, उसका अगला नहीं आ पाता। तो आपको ध्यान देना, ये मैंने बड़ी मेहनत से क्वेश्चंस निकाले, वो प्रश्न जो सारे के सारे एग्जाम्स में रिपीट हो होकर पूछ रहे। आप देखिए टाइम एंड डिस्टेंस मैंने मैथ्स में लिया, प्रॉफिट एंड लॉस लिया, परसेंटेज लिया, आपका बहुत सारे सेशंस आपके reasoning में ब्लड रिलेशनशिप, आपका कोडिंग डिकोडिंग, आपका डायरेक्शन, सारी चीजें मैं करवा रहा हूं। बहुत मेहनत हो रही है, आप ध्यान दीजिएगा, बहुत अच्छा रिवीजन होगा। आपको ये चीजें अच्छी लगती है तो लाइक करने में हिचकिचाहट नहीं होनी चाहिए, आपको कमेंट करके जरूर बताना चाहिए कैसी चीजें लग रही है। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पर।
नीलम ने मार्च 2021 के के महीने में, मार्च 2021 के महीने में एक बुधवार को अपना जन्मदिन मनाया। इस दिन क्या तारीख हो सकती है? Neelam celebrated her birthday on a Wednesday in the month of March 2021। What can be the date on this day? That's a fantastic question. आपको यह पता ही नहीं है कि वो डेट कौन सी है, तो आपको क्या करना पड़ेगा? आपको यह देखना पड़ेगा कि मार्च 2021 में वेनसडे कब कब आएगा। तो वेनसडे आएगा ये तो पता है, लेकिन डे, आपको डेट नहीं पता। अब आप देखिए, जैसा मैंने आपको बताया कि सेंचुरीज 2000 तक की पूरी कंप्लीट है, उसका रिजल्ट जीरो निकलता है। कंप्लीटेड ईयर्स 20 ईयर्स कंप्लीट है, इसके बाद में 2020 तक ले लीजिएगा। अगर इसका रिजल्ट निकालूं तो क्या निकलेगा बताइए? 20 तो भाई इसमें 20 कंप्लीटेड ईयर्स है, क्योंकि 2021 तो चल रहा है, तो 20 ईयर्स में अगर मैं एक एक दिन निकालता हूं तो 20 तो ऑड days ऐसे निकल जाते हैं, लेकिन इस 20 में 5 लीप ईयर्स है तो 5 और निकलते हैं, तो ये 25 हो गया। लेकिन 25 में से हम 21 घटा सकते हैं तो ये 4 रिजल्ट निकलता है। कितना निकलता है बताइए? 4। कहां तक पहुंच चुका मैं? मैं 31 दिसंबर, 31 दिसंबर 2020 तक आ चुका। पूरे 2000 सालों का रिजल्ट जीरो और 20 साल का रिजल्ट कितना? हर, हर एक साल में मैंने एक तो ऑड डे निकाल दिया, और चूंकि 5 इसमें लीप ईयर है तो 5 एक्स्ट्रा। ये गलत तरीका हो जाता है कि ये देखते रहे कि हर लीप ईयर से दो दो निकालो, ऑर्डिनरी से एक निकालो। ज्यादा अच्छा मैंने ये सिखा रखा है, हर साल से एक निकाल लो ऑड डे, और जितने लीप ईयर है उनसे एक एक एक्स्ट्रा निकाल लो, तो वह आसान काम हो जाता है। अब, अब सावधान, जनवरी का महीने की बात करूंगा, ध्यान से सुनिएगा। जनवरी के महीने की बात करूंगा तो 4 तो मेरे पास रिजल्ट था ही था, और 4 में मैं 3 यहां से निकालूंगा तो रिजल्ट 0 हो जाएगा। और फरवरी की बात करूंगा, चूंकि 2021 है तो ये ऑर्डिनरी ईयर है तो 28 दिन होते हैं, 28 का मतलब 0, यानी कि पूरा नेट रिजल्ट 0 निकल रहा है। ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। अब जो आपका मार्च आ गया, सावधानी बरतनी चाहिए आपको। मार्च में रिजल्ट अगर मैं एक निकालता हूं तो वो मंडे आना चाहिए ना, आपको बताया था एक का मतलब मंडे होता है, दो का मतलब ट्यूसडे होता है, क्योंकि 28 फरवरी तक का तो रिजल्ट 0 है। तो 28 फरवरी 2021 क्या है? ये पक्की बात है संडे है। क्या है बताइए? संडे। अगर मैं बात करूं तो मार्च में 1 तारीख को मंडे है, 2 तारीख को ट्यूसडे, 3 तारीख को पक्का वेनसडे आएगा। तो 3 तारीख को वेनसडे आएगा, और आपको देखना है जब 3 तारीख को भी आएगा, 3 में 7 जोड़ी तो 10 को भी आएगा, 17 को भी आएगा, और आप 24 को भी आएगा और 31 को भी आएगा। ये मार्च में 5 बार वेनसडे आ रहा है, तो आप ऑप्शंस में देख लीजिए केवल और केवल 31 दिया हुआ है, ना तो 3 है, ना 10 है, ना 17 है, ना 24 है। तो आपको यह कहा गया उसका जो जन्म है वो कौन सी तारीख को हो सकता है, तो that's a fantastic question, answer आपका सी होगा। क्वेश्चन संख्या 9 पर आइएगा।
फरवरी 2020 का अंतिम दिन शनिवार था। 2020 एक लीप ईयर है और अंतिम दिन का मतलब है ट्वेंटी नाइन्थ फेब होगा। फरवरी 2019 का अंतिम दिन क्या होगा? अगर हम यहाँ बात करें तो ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। फरवरी 2019 में 28 तारीख होनी चाहिए और 28 से 28 यानी कि दो दिन का फ़र्क पड़ेगा तो ये थर्सडे आएगा। क्या आएगा बताइए? थर्सडे। वो कैसे मैंने बोला, जरा ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। इसने आपसे यह पूछा है, मैंने आपको कैलेंडर नाम के चैप्टर में यह सिखाया कि हम लोग इसमें पीछे जाने की जगह आगे जाना पसंद करते हैं तो बेटर होता है। आप जरा देखिए, फरवरी 2019 का अंतिम दिन पूछा गया तो मुझे बताइए 2019 तो ऑर्डिनरी ईयर है और ऑर्डिनरी ईयर में तो 28 ही दिन होते हैं, यानी कि 28 फरवरी पूछ रहा है वो 28 फरवरी 2019 आपसे पूछा जा रहा है और आपको क्या दिया जा रहा है? 2020 का अंतिम दिन, तो यानी 2020 तो आपका लीप ईयर है, तो 29 फेब 2020 आपको दिया जा रहा है, जो क्या है बताइए, सैटरडे है। आपको पता है कि 28 फरवरी 2019 से 28 फरवरी 2020 पूरा एक साल आने में, 28 फरवरी 2019 से 28 फरवरी 2020 आने में ऑड डे एक बढ़ता है, लेकिन आपको 28 फरवरी 2020 नहीं 29 फरवरी आ रहा है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की यात्रा में दो जुड़ रहा होगा, तो यहाँ से यहाँ दो जुड़ रहा होगा, तो यहाँ से यहाँ दो घट रहा होगा, तो सैटरडे में अगर दो घटाऊँगा तो आपको थर्सडे मिलेगा। आंसर सी दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 10 पे आइएगा। स्नेहा का जन्मदिन 17 जनवरी 1984 को था। बहुत ही अच्छे, हर चैप्टर से सबसे अच्छे 10 प्रश्न लिए। वह बुधवार का दिन था, तो यह उसने बता दिया कि इस दिन वेनसडे था। सवाल क्या है, उसका अगला जन्मदिन किस दिन पड़ेगा? तो उसका जन्मदिन आएगा अब 1985 को, और मैं समझता हूँ वो बुधवार था तो ये शुक्रवार पड़ेगा। कैसे जरा देखिए, 17 जनवरी 1984 से जब ये 17 जनवरी 1985 आएगा तो ध्यान से समझिएगा मैंने क्यों दो जोड़ा, एक की जगह बुधवार था, तो क्योंकि 84 एक लीप ईयर है और उसका इफेक्ट अभी तक पड़ा नहीं है, तो जनवरी के बाद जो फरवरी आएगा उसमें 29 फरवरी की वजह से एक और डे बढ़ेगा और 84 से 85 में आने की वजह से एक और ऑड डे बढ़ेगा, तो ऑड days कितने इंक्रीज होंगे? दो। और यहाँ बच्चे होलसेल के अंदर गलती कर देते हैं, अगर ये वेनेसडे था तो बहुत सारे लोग इसको थर्सडे कर देते हैं, यानी कि हालाँकि ऑप्शन नहीं है, ऑप्शन देना चाहिए था क्योंकि गलती से थर्सडे भी हो जाता है, तो आपको ध्यान देना है कि आंसर थर्सडे नहीं बल्कि क्या होगा, फ्राइडे होगा। अब आज का जो आखिरी सवाल है बोनस, वो आपके लिए होता है हमेशा।
बहुत अच्छा प्रश्न दिख रहा है, देखिए 28 फरवरी 2004 को थर्सडे दिया है, 1 मार्च 2020 को कौन सा दिन होगा? आपको ये मुझे कमेंट करके बताना है। ये भी एक लीप ईयर है और ये भी एक लीप ईयर है, और 28 फरवरी तक लीप ईयर नहीं आया इफेक्ट, तो इसके बाद पड़ेगा, इफेक्ट आएगा और इसमें भी गुजर जाएगा। दैट्स ए फैंटास्टिक क्वेश्चन, एक अच्छा प्रश्न है, तो आप इसको कमेंट करके मुझे बताइएगा। अधिकतम लोगों को चीजें शेयर कीजिए ताकि हम लोगों का भी मोटिवेशन बढ़े। चलिए आज के लिए इतना ही करते हैं। मेरी असीम शुभकामनाएं सेशन देखने के लिए। Thank you very much.